हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका दोबारा से आपके अपने चैनल पर। आज फिर हम कंप्यूटर से रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए लेके आए हैं, जिसका टाइटल है यहाँ पे कंप्यूटर का महत्व या आधुनिक जीवन में कंप्यूटर की भूमिका। दो तरह से क्वेश्चन आ सकता है, ये आपका पाँच से लेकर आठ नंबर तक के पैटर्न में देखा जा सकता है और मोस्टली रिपीट होता है, तो इस क्वेश्चन को आप ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन में हर तरह की जो इम्पोर्टेंट थिंग्स हैं वो सारी की सारी इसमें डाली हुई हैं, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और क्वेश्चन को विथ लेंथ के साथ आप देखते रहिएगा। कंप्यूटर के महत्व और मानव जीवन में इसकी उपयोगिता को देखते हुए सबसे ज़्यादा कंप्यूटर का महत्व बढ़ता जा रहा है और इसकी जितनी ज़्यादा हो उसकी उपयोगिता आज के जीवन में देखी जा सकती है, तो इस युग को कंप्यूटर युग कहा जाता है। कंप्यूटर का उपयोग बड़ी बड़ी कंपनियों में, बड़े बड़े कार्यालयों, प्रतिष्ठानों, बैंकों, इनमें दिन प्रतिदिन इसका जो यूज़ है बढ़ता जा रहा है। कंप्यूटर आम आदमी के जीवन के लिए प्रभावी भूमिका निभाता है, यानी कि इसमें सबसे ज़्यादा इंसान के लिए, व्यक्ति के लिए कंप्यूटर बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेसिव होता जा रहा है। यूटी, इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। रेलवे आरक्षण, बिजली बिल आदि कंप्यूटर से मिलने लगे हैं। जितने भी आजकल ऑनलाइन बुकिंग हर तरह से कंप्यूटर के द्वारा होती है, टिकट बुक करा सकते हैं, बिजली बिल इससे भर सकते हैं। शिक्षा और मनोरंजन में कंप्यूटर से आशातीत विकास परिवर्तन हो चुके हैं, यानी कि जितनी हम इनसे उम्मीद लगाते हैं उतने इसमें डेवलपमेंट हो चुकी हैं। वर्तमान समय में कंप्यूटर का उपयोग लगभग सभी क्षेत्रों में होने लगा है। तो आप इसमें सेंटेंसेस जो आप चाहते हैं अकॉर्डिंग टू योर नॉलेज आप लिख सकते हो कंप्यूटर से रिलेटेड, इसकी भूमिका आपको ज़रूरी है लिखनी यहाँ पे। तो इसमें होने वाले कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें कंप्यूटर का सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, उनको हम यहाँ वन बाय वन डिफाइन करेंगे और एक सेंटेंस का यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ एक सेंटेंस का आपको यहाँ पे स्पेस देना पड़ेगा। फर्स्ट पॉइंट है इसमें शिक्षा क्षेत्र। वर्तमान में कंप्यूटर का प्रभाव सर्वाधिक रूप से शिक्षा क्षेत्र पर पड़ा है, यानी कि सबसे ज़्यादा एजुकेशन जो डिपार्टमेंट है उसमें एजुकेशनल जो प्रोग्राम्स हैं उसमें कंप्यूटर का सबसे ज़्यादा यूज़ देखा जा सकता है। लगभग सभी शिक्षा संस्थानों में कंप्यूटर शिक्षा अनिवार्य होती जा रही है, यानी कि सभी कॉलेजेस में, स्कूल्स में, कहीं पे भी आप देख सकते हो कंप्यूटर का सबसे ज़्यादा यूज़ बढ़ रहा है और साथ साथ इसको सिखाने वाले, सीखने वाले ट्रेनर्स की भी आवश्यकता बढ़ रही है। कंप्यूटर की शिक्षा के बाद विद्यार्थियों और शिक्षकों को बड़ी बड़ी पुस्तकों को रखने की आवश्यकता नहीं रही है, यानी कि इसने क्या कम कर दिया है, पेपर वर्क कम करता जा रहा है, जिससे क्या होगा, हमें फ़ायदा होगा। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ इनकी वजह से काटे जाते हैं पेपर के लिए, तो वो भी बचाव होगा।
अब सीडी में हज़ारों पृष्ठों की सामग्री रखी जा सकती है और रखी जा सकती है, सुरक्षित रखी जाती है और सरल भी हो गई है, इजी हो गई है। ज़्यादा से ज़्यादा मेमोरी को स्टोर किया जाता है। कितनी भी बड़ी फ़ाइल हो, उसका पीडीएफ या जो उसकी हार्ड कॉपी है या सॉफ्ट कॉपी, हर तरह से कंप्यूटर उसमें हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम बात करें व्यवसाय की, यानी कि बिज़नेस वगैरह है जो है, तो इसमें वर्तमान समय के व्यवसाय में कंप्यूटर का उपयोग तेज़ी से बढ़ रहा है। व्यवसाय से रिलेटेड व्यवसाय का सारा लेखा जोखा, जितना भी उसका डाटा एंट्री वगैरह होते कंप्यूटर के माध्यम से तेज़ी से हम उसको सीमित समय में, यानी कि एक शॉर्ट टाइमिंग में व्यवस्थित रूप से संपन्न रूप उसका रूप ले लिया जाता है। यानी कि उसको आप ये लिख सकते हो, व्यवसाय में सारा लेखा जोखा कंप्यूटर के माध्यम से तेज़ी से आप सीमित समय में व्यवस्थित रूप से संपन्न कर सकते हो। इससे व्यवसाय में अपेक्षित लाभ और उन्नति के अवसर मिलते हैं। यानी जो भी बिज़नेस है आपका, उस हिसाब से इसमें जितने भी आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि जितने भी एडवांटेजेस होंगे, इसके फ़ायदे होंगे या जितनी भी डेवलपमेंट होगी, सारे इससे आप कर पाते हो। थर्ड पॉइंट है इसका वैज्ञानिक कार्य। ज्ञान विज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों में अनुसंधान को कंप्यूटर के विशेष गति से किया जाता है। यानी अनुसंधान जितने भी रिसर्च होती है साइंस के क्षेत्र में, तो कंप्यूटर उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वैज्ञानिकों को जिस विश्लेषण में कई कई दिन लग जाते थे, यानी कि पहले, यानी कि काउंटिंग करना है, उसको रिसर्च करना है या किसी तरह से भी उसके आंकड़े निकालना, इकट्ठा करना, उनमें बहुत दिन उनको लगते थे। और कंप्यूटर की मदद से अब क्या हो गया, वही काम जो है सेकंड में हो सकता है, इजी हो गया है। एक बार प्राप्त अनुकूल उत्तम परिणाम सदा के लिए स्टोर कर सकते हैं। या ये भी बात आपको पता है, यानी कि एक बार जो भी अपेक्षित परिणाम निकलता है, जो भी डाटा निकलता है, सौ परसेंट सही निकलता है और उसको लंबे समय तक रख सकते हैं। एक प्रकार से कंप्यूटर वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए वरदान सिद्ध हुआ है। नेक्स्ट इसमें है प्रकाशन क्षेत्र, यानी कि जितने भी न्यूज़पेपर वगैरह हैं, मीडिया। पुस्तक प्रकाशन में कंप्यूटर की भूमिका विशेष भूमिका निभाती है। पहले पतली सी पुस्तक छापने में महीनों लग जाते थे, अब कुछ ही दिनों में रंगीन, पूर्ण, यानी पूरी तरह से व्यवस्थित, शुद्ध और आकर्षक पुस्तक जो है छापी जा सकती है कंप्यूटर की हेल्प से। इसकी सहायता से प्रकाशन क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है, यानी कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा मैटर जो भी है मीडिया के थ्रू है या फिर एजुकेशनल सिस्टम में जो काम आती हैं, बुक्स हैं, पत्रिकाएँ हैं, मैगजीन हैं, जितनी ज़्यादा जल्दी होंगी, रंगीन भी और साथ साथ जो है पूरी तरह से अरेंज उनको करके वो छाप लेते हैं। तो कंप्यूटर की सहायता से ये सब कुछ हुआ है। समाचार पत्रों के तीव्र प्रचार प्रसार का क्षेत्र, सॉरी, श्रेय कंप्यूटर को ही मिलता है।
कंप्यूटर ने क्या काम किया है साथ में, जितना भी मतलब प्रचार किया जाता है, प्रसार किया जाता है समाचार पत्रों का, कंप्यूटर की उसमें महन महत्वपूर्ण भूमिका है। पांचवा पॉइंट है इसमें मनोरंजन क्षेत्र। मनुष्य कार्य करने के बाद मनोरंजन चाहता है, अब कंप्यूटर उसका माध्यम बनता है। जैसे उसमें क्या देख सकते हैं, चलचित्र जगत देख सकते हैं, फिल्म्स, दूरदर्शन देख सकते हैं, आकाशवाणी का ज्ञानवर्धक तथ्यों को हम साथ साथ जान सकते हैं। इससे क्या होगा, मनुष्य का जो है मनोरंजन होता है और सरलता से और प्रभावी रूप से हो जाता है। ऐसे कार्यक्रमों के संयोजन यानी कि उनको चलाने से प्रोडक्शन, एडिटिंग और प्रस्तुति में कंप्यूटर की सराहनीय भूमिका होती है। जितनी भी एड्स वगैरह वो बीच में आती हैं या जो जितना भी थ्री डी वो दिखाते हैं, एनिमेशन दिखाते हैं, सब किसकी वजह से होता है, कंप्यूटर की वजह से होता है। घर में विभिन्न कार्य कंप्यूटरीकृत यंत्रों से संपन्न होने लगे हैं, यानी कि जितने भी गैजेट्स हैं वो सारे कंप्यूटर के द्वारा ही उनको सर्च करके बनाया गया है। नेक्स्ट इसमें क्या है, विभिन्न कारों, जितने भी कारें हैं उनका नियंत्रण जो है कंप्यूटर से होने लगा है। वह दिन दूर नहीं जब यांत्रिक मानव यानी कि रोबोट हमारा सेवक या सहयोगी बनकर हमारा हाथ बटवाएगा। आजकल जो चले भी हुए हैं विदेशों में, तो जो डेवलप्ड कंट्री हैं जैसे जापान है, चीन है, उनमें सभी में होता है। वर्तमान समय में मनुष्य की गतिशील दिनचर्या में कंप्यूटर की विशेष भूमिका है, यानी कि जितना भी इंसान आजकल एक्टिव है तो इस हिसाब से कंप्यूटर का उसमें विशेष योगदान रहा है। तो मनुष्य को प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटर से दिशा और गति मिलती है, यानी जो भी वो कार्य करता है उसे डायरेक्शन से जो भी उसको सजेशंस मिलते हैं कंप्यूटर से मिलते हैं। इसमें हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, कंप्यूटर के संरचनात्मक स्वरूप या कंप्यूटर के विभिन्न भागों या उनकी कार्य प्रणाली पर प्रकाश डालिए। तो ये क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट रहेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली अपडेट्स यहाँ पे सबसे पहले मिले।